इस वक्त कोरोना वाइरस को लेकर भारत में तमाम एहतियातन कदम उठाय जा रहे हैं लेकिन खत्रा लगातार बना हुआ है बड़े से बड़ा और शक्तिश आली देश भी इस पर काबू नहीं कर सका है जरा सोचिए ये जो कोरोना वाइरस की कोविड 19 किसम सामने आई है ये ज्यादा तर लोगों में हलके से विमारी पैदा करती है लेकिन फिर भी दुनिया भर में इतनी मौत है कैसे तो ये वाइरस कैसे शरीर पर हमला कर रहा है, क्यों कुछ लोगों की मौत हो रही है और कैसे इसका इसका इलाज संभव है पहले इंक्यूबेशन पीरिड के बारे में जानते हैं ये वो वक्त होता है जब वाइरस शरीर में अपनी जगह बनाता है वाइरस शरीर के cells में घुस कर उन पर काबू पा लेता है कोरोना वाइरस आपके शरीर में आता है जब आप उसे सांस के जरिये इनहेल करते हैं या कोई संक्रमित जगह चीज चूलेते हैं और उसके बाद अपना चहरा पहले ये गले और फेंपडो के सेल्स पर अटाक करता है और बस वहां कोरोना वाइरस फैक्टरी बनाकर नए वाइरस पैदा करता है ताके शरीर के और सेल्स को भी प्रभावित कर सके शिरुवाती स्टेज में तो आप बिमार नहीं होते हैं और कुछ लोगों में तो लक्षन कभी नहीं दिखते यूँ तो ये incubation period यानी संक्रमन होने और लक्षन दिखने के बीच का वक्त लोगों में अलग-अलग होता है लेकिन आम तोर पर 5 दिन का होता है ज्यादतर लोगों में हलकी से विमारी होती है दस में से आठ लोगों में COVID-19 संक्रमन mild होता है और लक्षन होते हैं तेज बुखार और सूखी खासी शरीर में दर्द, गले में खराश और सिर दर्द भी हो सकते हैं लेकिन जरूरी नहीं कि ये लक्षन दिखे ही बुखार का मतलब है कि आपके शरीर की रोग प्रती रोधक शक्ती जिसे हम immunity कहते हैं वो संक्रमन पर respond कर रही है immunity को पता चल जाता है कि वाइरस शरीर में घुसा है और फिर बाके शरीर को भी signal जाता है जिसमें एक chemical release होता है cytokines वैसे तो coronavirus में सूख ही खांसी होती है लेकिन कुछ लोगों को बल्लगम भी आने लगता है जिसमें फेपडों के dead cells होते हैं जो virus ने मारे हैं इन लक्षनों को bed rest से, liquid पीने से और paracetamol से ठीक किया जाता है यहां तक तो अस्पताल की जरूरत नहीं होती यह स्टेज एक हफते तक रहती है इस स्टेज पर ज्यादा तर लोग recover हो जाते हैं क्योंकि उनके immune system ने virus को हरा दिया लेकिन कुछ लोगों में गंभीर बिमारी भी हो जाती है यह गंभीर बिमारी वाली स्टेज तब आती है जब immune system ने कुछ ज़्यादा ही react कर दिया immune system का chemical जब शरीर को signal देता है तो उससे inflammation होती है और इसी को balance की जरूरत होती है ज़्यादा inflammation हो गई तो शरीर को नुकसान होगा फेबलों की inflammation को ही pneumonia कहते हैं धीरे धीरे सांस लेने में दिक्कत होने लगती है कुछ लोगों को तो ventilator की जरूरत पढ़ जाती है चीन के data के मुताबिक इस stage में अब तक 14 फीज़ी लोग आए है तो एक critical stage कब आती है अनुमान है कि 6 फीज़ी लोग ही अब तक critically बिमार हुए है इस stage तक शरीर हार चुका होता है और मौत का chance बढ़ जाता है यह तब होता है जब शरीर का blood pressure बहुत जादा गिर जाता है और शरीर septic shock में चला जाता है शरीर के organs काम करना बंद कर देते हैं डॉक्टरों ने बताया है कि हर संभव कोशिश के बाद भी कैसे लोगों की मौत हुई पहली मौत एक 61 साल के विक्ति की हुई चीन के वोहान शहर में उन्हें pneumonia हो गया था ventilator पर रखे जाने के बावजूद अस्पताल में 11 दिन के बाद उनकी मौत हो गई दूसरे विक्ति 69 साल के थे और उन्हें acute respiratory distress syndrome हो गया था उन्हें ECMO मशीन लगाए गई लेकिन उन्हें pneumonia हुआ और फिर septic shock इस तरह उनकी भी मौत हो गई इन दोनों में एक नोट करने वाली बात ये थी कि दोनों ही यूँ तो स्वस्त दिखने वाले लोग थे लेकिन लंबे वक्त से smoker थे जिसकी वज़े से उनके फेपड़े कमजोर हो गए थे और कोरोना के हमले से नहीं लड़ पाए